नमस्कार, आज मैं आपको रेकी क्या है और रेकी की क्या बेनिफिट्स होते हैं, क्यों हमको रेकी सीखना जरूरी है, आज मैं आपको कुछ रेकी के बेनिफिट्स बताऊंगी, साथ मैं रेकी क्या है ये भी समझाऊंगी, रेकी एक बहुत ही प्राचीन विद्या है, रेकी जापानी भाषा के दो शब्दों रे और की से मिलकर बनी हुई है रेकी ऐसा नहीं है कि आज की देन है पुरानी प्राचीन समय में भी रिशिमुनी भी रेकी को जानते थे तब से रेकी इस्तिमाल होती थी पर रेकी को पुनर जीवित करने का और नया रूप देने का काम डॉक्टर मिकाव उसुई नहीं किया डॉक्टर मिकाव उसुई ने हमको रेकी नय रूप में दी हमको रेकी को जीवित करके हमको रेकी हम तक जन जन तक रेकी को पहुँचाने का काम वर्टमान समय में डौक्टर मिकाव उसुई ने किया डौक्टर मिकाव उसुई ने रेकी को एक बुखत ही सरल रूप में ऐसी रेकी बनाई जो कि आम जंग जिसे इस्तिमाल कर सके और जिसके बेनिफिट्स उठा सके तो ऐसी है रेकी रेकी है दो शब्द रे और की की यानि वही प्राणवायू जिसकी वज़े से हम जिन्दा है जो हमारे शरीर में रोम रोम में सबके शरीर में घूम रही है जो की चाहे उसे की कहें या उसे ची कहें वही रे की है हमारे शरीर बहुत सारे छोटे और बड़े energy centers से मिलकर बना हुआ है हम साथ चक्रा तो जानते हैं लेकिन इन साथ चक्रा के अलावा भी हमारे शरीर में कई energy centers होते हैं ये की उनी energy centers से होकर हमारे पूरी शरीर में rotate होती रहती है जब तक ये energy centers ठीक रहते हैं तब तो आदमी स्वस्थ रहता है एक बहुत अच्छा सुखी और सम्रद जीवन जीता रहता है लेकिन जैसे ही इन energy centers में blockages आने शुरू होते हैं तब व्यक्ति का जीवन disbalance होने लगता है अब blockages क्या? आम शब्दों में बोलें तो जन्म के बाद जो negativity हम अपने अंदर collect करते जाते हैं कहते हैं एक बच्चा पूरी तरह pure होता है क्योंकि उसके अंदर कोई गंदगी खटी नहीं हुई जैसे जैसे हम grow करते हैं बड़े होते जाते हैं हमारे अंदर ईशा आ जाती है लड़ाई जगड़ा, गुस्सा पता नहीं क्या-क्या भावनाएं आ जाती है गह्या में जो चीजें कलेक्ट होती हैं वह भे हमाले शरीर तक पहुंचती जाती हैं है सारी निगेटिविटी जब शरीर में पहुंचती है तो अनर्ची सेंटर्इंटें बड нравится जो रीकी, जो ची पूरे शरीर में रोटेट हो रही थी जब उन स्वस्थ थे जैसे ही ये चक्रा ब्लॉक हुए, energy centers ब्लॉक हुए, रेकी का प्रवाह बंद हो गया वो चीज जो प्राडवाई उर्जा हमारे अंदर गूम रही है, उसका प्रवाह बंद हो गया जैसे ही उसका प्रभाहबंद हुआ, हमारे शरीर में बिमारिया, परेशानिया, फाइनेंशल प्रॉब्रम सब कुछ आने शुरू हो गई क्योंकि हर जगे तक वो प्राणवाईय उर्जा पहुँच ही नहीं पा रही है तो यह होता है रेकी का कंसेट, अब यहां से रेकी का काम शुरू होता है आप उसको, देखिए रेकी को आप रेकी बोले, ची बोले की की बोले वो ही प्राणवाईय उर्जा ही रेकी है तो रेकी का क्या काम शुरू होता है, जब आप रेकी सीखने लगते हैं तो रेकी इनी सारे energy centers को open करती है जितने भी blockages इन energy centers पे आ गए हैं जिनकी वज़े से प्राडवायू उर्जा हमारे शरीर में नहीं घूम पा रही है नहीं rotate हो पा रही है रेकी उन सारे energy centers की गंदिगी हटा देती है सारे energy center के blockages हटा देती है और जैसे ही ये blockages हटना शुरू होते हैं हम सुखी और सम्रद्ध होने लगते हैं जो रेकी में हम 21 दिन की healing करते हैं या 24 points की जो हम healing करते हैं ये 24 points क्या होते हैं वही energy centers हैं जिन energy centers का मैं आपको बता रही हूं वही energy centers ये 24 energy centers हैं जहां से होकर प्राणवाई उर्जा हमरे शरीर में घूमती है तो रेकी इनी 24 points पे हम इसी लिए देते हैं कि सारे points के blockages हट जाएं जो भी negativity collect हुई है वो सारी negativity हट जाए तो जब हम लगातार रेकी सीख कर इन 24 points को heal करते जाते हैं तो वो negativity जब remove होनी शुरू हो जाती है तो बड़ी से बड़ी बिमारी हो वो भी निकलने लगती है financial problems हो वो भी निकलने लगती है क्योंकि जो प्राणवाई जो ची उर्जा जो है वो अगर शरीर में हमारे पूरे प्रवाहे धंग से होती रहे तो हम पूरी तरह संतो लेते हैं हमारा तन, मन, धन हम पूरी तरह से balance है और balance है तो जीवन में कोई परेशानिया नहीं तो यही है रेकी इसलिए रेकी को सीखना जरूरी होता है benefits और भी बहुत है मैं आगे आपको समझाओंगी क्या-क्या benefits हो सकते हैं और हम physical world में हम जीते हैं तो हम और क्या-क्या benefits हमें रेकी से होंगे मैं वो भी बताऊंगी पर मैं आपको पहले रेकी समझा रही हूँ आपने अगर यह समझ लिया कि रेकी आपके लिए क्यों जरूरी है तो सारे benefits आप उसके उठा सकते हैं तो जैसे ही आपका रेकी का अट्यूनमेंट हुआ आपके अंदर रेकी शक्ती प्रवाहित होने लगी और लगातार आपने healing करके अपने 24 points को clean कर लिया तो समझ लीजिए आपके औरा से आपके शरीर से negativity निकल गई रिलीज हो गई जो 21 days आपने healing की वो यही cleansing का period है यही cleansing का दौर है आपने पूरी तरह से अपने आपको clean कर लिया जब आप clean हो गए उसके बाद हम अपने चाहे तो 24 points को heal करें और चाहे तो हम अपने 7 energy चक्रास को heal करें हम 7 चक्रास अभी जानते हैं अगर हम 7 चक्रास अगर हम समय कम निकाल पाते हैं तो हम 7 चक्रा को heal कर सकते हैं 7 चक्रा बड़े energy centers है अगर हम समय जादा निकाल पाते हैं तो हम 24 points heal करें अगर आप यह heal करते रहेंगे तो किसी तरह की न सिर्फ negativity collect होगी बल्कि आप एक सकारात्मक ऊर्जा से भरी रहेंगे जो लोग रेकी करते हैं उनकी औरा आप देखिये उनकी ओरा में एक चमक होती है वो चमक ही रेकी की चमक है तो ऐसी होती है रेकी इसलिए हमें रेकी सीखना जरूरी होता है ताकि हमारे शरीर के सारे blockages हट जाएं किसी तरह की कोई blockage हमारे शरीर में ना रहे जैसे ही blockages हटेंगे आप अपनी life में improvement करना शुरू कर देंगे हर जगे आपका progress होने लगे हर बिमारी से आप मुक्त होने लगे तो अब ये हुआ कि रेकी क्या है अब मैं आपको कुछ रेकी के और benefits बताती हूँ रेकी के बहुत benefits होते हैं जिसको एक video में तो cover किया ही नहीं जा सकता मैं आपको छोटे तोर पे थोड़ा-थोड़ा समझा रही हूँ जो लोग नए हैं अभी रेकी को नहीं जानते बहुत सारे लोग call करके पूछते हैं रेकी क्या होती है तो मैं उनको रेकी समझा रहे हूँ कि रेकी क्या है और क्यों रेकी ज़रूरी है तो रेकी का पहला benefit यही है कि आप जब रेकी सीखते हैं तो आप universal उर्जा से जोड़ जाते हैं यूनिवर्स के साथ आपका तालमेल बन जाता है एक अच्छी उर्जा के साथ आपका तालमेल बन जाता है आपके mind, body, soul सब कुछ प्योर हो जाता है क्योंकि आपको cleansing करना आ गया तो सबसे पहले तो जब आप universal उर्जा के साथ तालमेल में हो गए हर उस frequency को आप accept कर रहे हैं जो आपके body को चाहिए तो वहाँ से आपका शरीर आपकी जिन्दी की balance होने लगती है दूसरी चीज, spirituality जो लोग रेकी करते हैं उनमे spiritual development तेजी से होता है आपकी spirituality में तेजी और ज़्यादा growth होने लगती है हर वेक्ती किसी ने किसी हद तक spiritual होता है हम सभी भगवान को मानती है जब आप रेकी करने लगते हैं तो आपकी spiritual growth बहुत तेजी से होती है आप अपने higher self के साथ बहुत अच्छे से जुड़ चुके होते हैं और जब हम अपने higher self के साथ जुड़ चुके हैं तो हमारे higher self कभी भी हमको गलत काम नहीं करा सकते यानि हम अच्छे मार्ग पे चलने लगते हैं हम जूट बोलना बंद कर देते हैं अपने आप हमारे अंदर एक सच्चाई की चमक आने लगेगी spiritual growth हमारी होने लगेगी हमारी intuition बढ़ने लगेगी रेकी करते करते आपका psychic जो abilities हैं वो अच्छे से develop हो जाएंगी psychic abilities हर विक्ती के अंदर होती हैं लेकिन जो लोग रेकी करते हैं उनकी psychic abilities और ज़्यादा develop हो जाती हैं जब आप दिन रात अपने third eye पे healing दे रहे हैं तो third eye बहुत ज़्यादा activate होने लगती है तो इस थारे से आपकी spiritual growth बहुत अच्छे से हो जाती है अगर हम physical word के बात करें तो चाहे कैसी wish हो आपकी चाहे बच्चों की education से जुड़ी हो चाहे अपने अच्छे job की हो चाहे money की हो हर wish को आप रेकी से पूरा कर सकते हैं बहुत सारे रेकी में ऐसे methods हैं जिनसे की आप अपनी wish को पूरा कर सकते हैं चाहे आप रेकी भेजें situation को आप रेकी भेजें आप interview देने जा रहे हैं आप interview की situation को रेकी भेजें आप exam बच्चा देने जा रहा है आप exam की situation को रेकी भेजें चाहिए आप विश्चित बनाकर उसको healing दे अनेकों ऐसे methods हैं जिससे आप अपनी हर wish को पूरा कर सकते हैं रेकी के लिए कोई असंभव नहीं है पर हमेशा याद रखे रेकी एक सकारात्म कूर्जा है कोई भी negative wish आप रेकी से नहीं पूरी कर पाएंगे positive wish आपकी जो भी होगे आपके मन में खयाल आएगा और आप रेकी से उसको पूरा कर पाएंगे केवल आपको strong intention की जरुदत है अगर आपका intention strong है कि नहीं मुझे ये करना है और मैं कर सकता हूँ तो यकीनन आप उसको कर पाएंगे चाहे आपका relationship heal करना हो दो लोगों के बीच में problem हो रही हो आप उसको रेकी से बहुत अच्छे से heal कर सकते है तो रेकी के लिए physical world की कोई चीज ऐसी नहीं है जो रेकी से संभव ना हो रेकी से आप सब कुछ कर सकते है रेकी से आपको mental clarity देती है जो लोग रेकी करते हैं वो कश्मकश में कम रहते हैं क्या करना है, क्या नहीं करना है ये उलज़न नहीं रहती है mental clarity आती है जब आप दिन रात अपने crown चक्रा को heal करते हो अपने third eye चक्रा को healing देते हो तो आपको mental clarity आती है आपके सोचने समझने की शक्ती develop होती है हमेशा आप सही decision लेते हैं सही रास्ते अपने लिए चुनते हैं ये सारी चीज़ें आपको रेकी से मिलती है बिमारियां आपके शरीर से दूर होने लगती हैं अपने आप क्योंकि दिन रात रेकी करके आप अपनी औरा को शुद रख रहे हो आपकी औरा शुद है मतलब शरीर में बिमारियां नहीं आएंगी क्योंकि बिमारिया औरा से होकर ही शरीर में आ रही है जब आपने औरा को clean कर लिया तो मतलब बिमारियों को शरीर तक आनी ही नहीं दिया तो इस तरह से आप बिमारियों से बचे रह सकते हैं कोई भी ऐसा field हो, ऐसा कोई काम नहीं है जो आप रेकी से नहीं कर सकते हैं, जो लोग रेकी करते हैं उनके अंदर से डर समाथ हो जाता है, करे जा जाता है आपके अंदर, आप कहीं भी अखेले भी जा रहे हैं तो आपको पता है कि रेकी शक्ती आपके साथ में है, आप बिना डर के अब कोई भी काम कर सकते हैं तो ये कुछ होते हैं रेकी के benefits कोई भी चीज की misunderstanding हो relationship में problem आ रही हो कोई भी चीज हो आप बहुत आसानी से रेकी से इन सब चीजों को heal कर सकते हैं रेकी करने से आपका trust develop होता है आपके अंदर की honesty develop होती है दूसरों के लिए कुछ करने की भावना आपके अंदर develop होती है क्योंकि रेकी अकेले हम अपने लिए नहीं सीखते हैं रेकी का अर्थ है दूसरों को भी heal करना तो जब हम रेकी करते हैं तो तन, मन, धन हर तरफ से हम शुद्ध होने लगते हैं हमारे मन में विचार अच्छे आने लगते हैं हमारा दिमाग सही बाते सोचने लगता है हमारा दिमाग दूसरों के पति समवेधन शीर हो जाता है तो ऐसे हमको अनिको benefits होते हैं इसके अलावा भी बहुत सारे benefits हैं जो रेकी से हमको होते हैं यही कारण है कि प्रितेक विक्ति के लिए रेकी सीखना बहुत जरूरी होता है, भले ही आप रेकी का इस्तिमाल दूसरों के लिए जाता ना करें, पर अपने लिए तो करें, अपने लिए आप जितना रेकी इस्तिमाल करेंगे, आपकी शरीर से बिमारियां, आपका तनाव, आपको जितनी भी problems है वो तो दूर होई जाएंगी. और उसी उर्जा को जब आपको लगे कि आप तयार है और आप दूसरों के लिए इस्तिमाल कर सकते हैं, तो अपने परिवार के लिए भी इस्तिमाल करिए, अपने परिवार को रेकी से हील करिए, खुशाली के लिए हील करिए, तो रेकी में बहुत benefits हैं, अन्य कों ये benefits हैं, जो कि हमको रेकी सीखने से मिलते हैं, तो इसलिए रेकी सीखना बहुत ज़रूदी है अगर आप कुछ और जामना चाहें या किसी और टॉपिक पे मुझसे वीडियोस चाहें तो ज़रूर कमेंट सेक्षिन में लिखिए मैं रिप्लाय करके आपको उन टॉपिक्स पे भी बताऊंगी उन टॉपिक्स पे वीडियोस भी बनाऊंगी थैंक यू